Chopra YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सीबीएसई के एग्जाम postponed को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग थी, उसका आउटकम क्या रहा मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। सेंटर और सीबीएसई ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि जो टेंथ और ट्वेल्थ के पेपर बचे हुए थे एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच में कंडक्ट होने वाले थे, उनको कैंसिल करने का प्रोसेस एडवांस स्टेज पर पहुंच चुका है। इसका डिसीजन कल बुधवार को लिया जाएगा, यानी एचआरडी मिनिस्टर और सीबीएसई इस पर फिर से चर्चा करेंगे और बुधवार यानी 24 जून 2020 को सुप्रीम कोर्ट को इस डिसीजन से अवगत करवाएंगे कि ये एग्जाम कैंसिल करवाई जाएगी या फिर एग्जाम कंडक्ट करवाई जाएगी। तो इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट का आज डिसीजन नहीं आया है। इसके बारे में हमें कल बुधवार 24 जून को ही पता चल पाएगा कि इसमें सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन रहा है। तो दोस्तों, अभी नीट व जेईई मेन के बारे में भी कोई डिसीजन नहीं आया है, तो इन सभी के बारे में एचआरडी मिनिस्टर का डिसीजन कल तक टल गया है। और सीबीएसई की एग्जाम postponed होती है तो ये कंफर्म है कि नीट व जेईई की एग्जाम भी postponed होगी, क्योंकि ये भी जुलाई में होने वाली है और इसमें 16 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट बैठ रहे हैं नीट की एग्जाम में। तो postponed के बारे में हमें उम्मीद है कि ये डिसीजन कल तक आ ही जाएगा। जैसे ही इसका डिसीजन आएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।